rajiv gandhi yuva mitra योजना की बहाली की मांग को लेकर लगातार धरना जारी है, आंदोलन जारी है। कड़ाके की ठंड है, खर्चे भी ज़्यादा हो रहे हैं। सरकार जो है भजनलाल शर्मा की प्रदेश में उसके उसका कोई मानस नहीं बन रहा अभी तक। हाल फिलहाल तमाम जो नेता हैं और जो राजनेता हैं वो धरना स्थल पहुँच रहे हैं, अपना अपना समर्थन दे रहे हैं। हाल फिलहाल मेरे साथ नवीन पालीवाल हैं जो प्रदेश अध्यक्ष हैं आप पार्टी के, वो मौजूद हैं, हम उनसे बात कर रहे हैं। सर देखिए, लगातार आठ दिन हो गए हैं, कड़ाके की ठंड है, महिला अभ्यर्थियों की तबीयत भी ज़्यादा खराब हो रही है, एंबुलेंस की सेवा भी अब समय पर नहीं मिल पा रही है, मेडिकल सुविधाओं की बात करें वहाँ पे बिल्कुल जीरो है, क्या कहेंगे?
देखिए, सत्ता बदलती है और सत्ता के बाद एक आम आदमी जिनको वोट देता है वो विधानसभा में जाने के बाद आम आदमी की परेशानियाँ, आम आदमी का दर्द भूल जाते हैं। आज मैं इनके समर्थन में आया हूँ और इन विद्यार्थियों के जज्बे को सलाम करता हूँ कि इस कड़ी ठंडक में भी ये इस तरह से संघर्ष कर रहे हैं। आम आदमी पार्टी परिवार पूरा इनके साथ है और जहाँ-जहाँ इन लोगों को हमारी ज़रूरत होगी हम इनके साथ खड़े रहेंगे। लेकिन मैं जनता को एक बात कहना चाहता हूँ कि देखिए, इस देश की व्यवस्था ही ऐसी है। आज हम लोग इस और आम आदमी पार्टी का जो जन्म हुआ है इस व्यवस्था को बदलने के लिए हुआ है। जब तक हम लोग अपने अधिकार नहीं मांगेंगे इस देश की व्यवस्था नहीं बदल सकती है। आज मैं इतने बेरोजगार सब विद्यार्थियों को धन्यवाद देता हूं जो पूरे राजस्थान के कोने-कोने से आए हैं, चल के अपने परिवार को छोड़ के आए हैं और इस कड़ाके की सर्दी पे आए हैं। तो ये लोग मजबूर हैं, कोई पर, कोई आदमी नहीं चाहता कि अपने परिवार से घर बाहर, लेकिन हम जिन सरकारों को चुनते हैं वो सरकार को सत्ता में आने के बाद इतना अहंकार हो जाता है कि वो आम आदमी को भूल जाते हैं, आम आदमी की परेशानियों को भूल जाते हैं। वही हिसाब हमारे राजस्थान में जो मुख्यमंत्री बने हैं भजन लाल जी हो गए। आज भजन लाल जी को आना चाहिए चल के। आज जनता है, जनता उनको वोट देती है, इन विद्यार्थियों ने भी इनको वोट दिए होंगे। मुख्यमंत्री की कुर्सी में बैठने के बाद मुख्यमंत्री पूरे राजस्थान का है, ना कि भाजपा का है। तो उनको बीच में आना चाहिए, विद्यार्थियों से बात करना चाहिए और इनकी समस्या का तुरंत समाधान करना चाहिए। और अगर वो अपने अहंकार में नहीं मिलने आते हैं तो फिर वो इस चीज़ को सोच लें कि आने वाला कल जनता ने आज उनको गद्दी पे बैठाला है, पाँच साल बाद जनता उनको गद्दी से उतार दे।
नवीन देखिए, एक सवाल ये भी यहाँ पे जहन में आ रहा है कि भाई लगातार जो विपक्ष में बैठी थी BJP, तो युवाओं के मुद्दों को उन्होंने दमदार तरीके से उठाया था, महिला सुरक्षा की बात की उन्होंने ज़बरदस्त तरीके से उठाई थी और वही मुद्दे विशेष रहे हैं जो सत्ता में प्रचंड बहुमत से जीत मिली है। हाल फिलहाल वही दो मुद्दे जिन्होंने बनाया था वो सड़कों पर हैं, आंदोलन था, बात चाहे आर एस मैंस की कर लें, बात चाहे युवा मित्रों की कर लें, बात चाहे सिफू की कर लें। हाल फिलहाल आप पहुँचे हो तो यहाँ पे महिला अभ्यर्थी भी नन्हे मुन्ने बच्चों को लेकर, मासूम बच्चों को लेकर बैठी हैं, कहीं ना कहीं वो मुद्दे जो बनाए गए थे वो कहाँ तक समय?
देखिए, मुद्दों की तो मैंने आपको सीधी सी बात कही कि जब ये लोग सत्ता में पाने के लिए तो हर तरह के मुद्दे उठाते हैं और सत्ता में आने के बाद उन घोषणाओं को पूरी नहीं करते हैं। समस्या यही है। तो इसी समस्या के लिए हम लोग यहाँ पर आए हैं विद्यार्थी संघ। आज अगर ये लोग जिस हिसाब से मैंने आपको सीधी सी बात कही कि हमारा मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री चयन हो गया, मुख्यमंत्री को पाँच साल तक कोई नहीं हटा सकता।
जनता ने बैठाया, लेकिन विधानसभा के अंदर जाने के बाद ऐसा क्या नशा हो जाता है कि जो आदमी कल तक आम जनता के बीच में जाता था, जनता आज उनको फुर्सत नहीं है। जयपुर से यहाँ से विधानसभा कितनी दूर है आप ये बताइए। जब पूरे राजस्थान के कोनो कोनो हजारों किलोमीटर से चल के युवा यहाँ पर आ गया, छोटी आप महिलाएं अपने छोटे छोटे बच्चों के साथ आई हैं, और जो लोग युवा यहाँ पर आए हुए हैं उनके परिवार वाले कितने चिंतित हो गए, उसके बावजूद हमारे मुख्यमंत्री को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। हमारे जितने विधायक विधानसभा के अंदर हैं उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ा रहा, उनको आना चाहिए। देखो, राजनीति एक अलग चीज़ है, लेकिन आपकी जनता है, और मैं कहता हूँ राजा, जब तक राजा अच्छा नहीं होगा प्रजा सुखी नहीं हो सकती। आज हमारा जो राजा भजन लाल जी बैठा बैठ गए हैं तो उनको चल के आना चाहिए, उनको जनता की, विद्यार्थियों की समस्याएं सुननी चाहिए। आज क्यों, आज उनको जो भी हो उसका तुरंत समाधान करना चाहिए। और जो भी रोजगार, देखिए रोजगार इस देश की बहुत बड़ी समस्या है। आज ऊपर वाले ने पेट को बनाया है तो पेट को रोटी चाहिए, तो जब युवा है और युवा को रोजगार चाहिए तो उनको रोजगार देना पड़ेगा। सरकार की प्राथमिकता होनी चाहिए कि बच्चा डिग्री लेके निकल रहा है तो उसके लिए रोजगार रेडी होना चाहिए। इस व्यवस्था को लेके हम भजन लाल जी से भी कहते हैं और हमारा जितना प्रयास होगा हम करेंगे।
नहीं देखिए, दो करोड़ पाँच साल में दो करोड़ रोजगार देने की बात कहीं ना कहीं BJP कर रही है। हाल फिलहाल की बात करें तो पाँच हज़ार को बेघर कर दिया गया, बेरोजगार कर दिया गया। क्या लगता है कि दो करोड़ रोजगार दे पाएगी BJP?
देखिए, भाजपा सरकार 2013 में जब हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आए थे तो उन्होंने बहुत कहा था, बहुत हुआ महंगाई और भ्रष्टाचार, अब की बार भाजपा सरकार। आप बताइए, आज मुख्यमंत्री का, प्रधानमंत्री का तीसरा कार्यकाल, तीसरा दो, दो कार्यकाल पूरे हो गए हैं, क्या भ्रष्टाचार खत्म हुआ? क्या देश में महंगाई कम हुई? और बेरोजगारी की बात करते हैं तो आप सोच लीजिए, ये लोग सिर्फ वादे देना जानते हैं, ये लोग जुमले जानते हैं, ये जुमले दे देते हैं, वोट ले लेते हैं और सत्ता में मजा करते हैं। तो अब जुमलेबाजी भाजपा की नहीं चलेगी। जिस तरह से विद्यार्थी यहाँ पर बैठे हुए हैं, जनता जागरूक हो रही है, जनता अपने अधिकारों के लिए लड़ रही है और हम अपना अधिकार लेके रहेंगे। मैंने विद्यार्थियों को भी यही आश्वासन दिया है कि जब भी हमारी ज़रूरत हो हम उनके साथ आएंगे और अधिकार मांगने के क्षेत्र में किसी भी विद्यार्थी को पीछे हटने की ज़रूरत नहीं है।
देखा, ये थे हम नवीन पालीवाल जो राष्ट्रीय सॉरी प्रदेश अध्यक्ष हैं आप पार्टी के, और उन्होंने साफ कर दिया है कि विद्यार्थियों जो अभ्यर्थी बैठे हैं उनके मुद्दों को ये तरीके से उठाएंगे। भजनलाल शर्मा जो सरकार बनी है उनसे भी उन्होंने रिक्वेस्ट की है कि यहाँ पे पहुँचे और जो समस्या है इनकी, जो मांग है उस पर काम करें। सहयोगी संजय शर्मा के साथ संदीप अग्रवाल, the Nagari media, Jaipur.